दोस्तों बात करने वाले हैं मार्केट के बारे में और मार्केट के बारे में बात करें तो एक जबरदस्त रिपोर्ट निकल के आ रही है FIIS की, जिसमें काफी बड़े खुलासे होते हुए देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, तो अब यहाँ सिलसिला ये है कि एक तरफ बड़ी खाई है और दूसरी तरफ खुला आसमां, और इस खुले आसमान और खाई के बीच में FIIS ने एक बहुत ही बड़ा खेल किया हुआ है। वन बाय वन हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहली चीज मैं आपको ये बता दूं कि देखो जिस तरीके से मार्केट को आज के दिन ऊपर ले जाया गया है, उसके बाद एक रिवर्स करवाया ना, ठीक है, उसमें साफ चीज है कि एक बार ट्रैपिंग हो चुकी है आज के दिन मार्केट में, ठीक है, और वहां जो ट्रैपिंग हुई है अब वो ट्रैपिंग कहां तक चलती है वो एक इंपॉर्टेंट सवाल आपके सामने आना चाहिए कि अब मार्केट में कहां तक डिप आ सकता है। ठीक है, तो आज तो देखो कभी रेड चला कभी ग्रीन चला, यही सिलसिला था, पर मार्केट हमारे लेवल पर अच्छा खासा नाचता हुआ देखने को मिला है। ठीक है, पर यहां एक चीज सामने आई है कि देखो भैया भारत से जो FIIS है ना, ठीक है, वो क्यों निकलना शुरू किया है, ठीक है, अपना पैसा क्यों निकाला है, और यहाँ चार साल की सबसे बड़ी बिकवाली की एक नई मोमेंटम शुरू हुई है। तो अब क्या करना है ना, वो काफी इंपॉर्टेंट चीज सामने आती हुई देखने को मिल रही है। तो देखो यहाँ एक चीज है कि भैया FIIS जो है, ठीक है, FIIS ने चार साल के बाद की, ठीक है, चार साल की सबसे बड़ी बिकवाली के बाद अब आगे हमें क्या करना है, ठीक है, तो यहाँ सारी जो चीजें निकल के आ रही है ना कि भैया FIIS जो है वो अब चाइना जा रहा है, ठीक है, चाइना पैसा जाएगा, पर अभी आपको पता है कहां से मार्केट से ये लोगों ने खेल कर दिया है, ठीक है, सारा खेल इधर है। अभी आप देखो FII ने क्या किया है, FII ने क्या किया आप देख सकते हो, देखो यहाँ डिलीवरी बेस्ड सेलिंग देखने को मिली है, ये काफी बड़ी चीज सामने आ रही है। डिलीवरी बेस्ड सेलिंग जो होती है उसमें उनका जो व्यू है वो आप देख लो भैया। सबसे पहले तो बाजार का जो हाथी है रिलायंस, उसमें कितना बेचा है पता है, 4450 करोड़ रुपए के शेयर बेचे हैं। ठीक है, HDFC bank जो कि बैंक निफ्टी का हाथी है, ठीक है, ये दो हाथी तो आपको पता होना चाहिए कि ये निफ्टी का बड़ा हाथी है और ये बैंक निफ्टी का हाथी है, उसमें भी यहां आप देख सकते हो 3718 करोड़ रुपए के शेयर बेचा है। ICICI bank में 1740 करोड़ के आसपास के शेयर बेचे, एक्सिस बैंक में 1700 करोड़ का माल बेचा है और यहाँ टाटा मोटर्स पे 1400 करोड़ का बैठा है। तो देखो यहाँ ऑटो सेक्टर, ये ऑटो सेक्टर का है, ठीक है, यहाँ बैंक निफ्टी को इफेक्ट है, यहाँ भी बैंक निफ्टी को इफेक्ट है, यहाँ भी बैंक निफ्टी को इफेक्ट है, ठीक है, और यहाँ इफेक्ट है निफ्टी को, ठीक है। तो यहाँ आप एक चीज मार्क करो कि देखो यहाँ FIIS ने ठीक है, इनको क्या होता है पता है, इनको अगर इंडेक्स को गिराना है ना, ठीक है, कभी भी अगर सपोज उनको निफ्टी को गिराना है ना, तो वो सिंपल सा एक रूल अपनाते हैं कि भैया रिलायंस को पिटना शुरू करो, निफ्टी ऑटोमेटिकली पिटना शुरू हो जाएगा। ठीक है, ठीक वैसा ही अगर उनको बैंक निफ्टी को गिराना होता है तो वो H D F C bank ऐसे ऐसे है जिसका वेटेज सबसे ज्यादा होता है उसको पिटना शुरू कर देते हैं। ठीक है, और उसके बाद बैंक निफ्टी जो है उसी तरीके से नाचना शुरू कर देता है। ठीक है, तो यहाँ जो असली खेल है ना, आप डेली बाइंग सेलिंग का आंकड़ा देखते हो, पर असली खेल यहाँ निकला हुआ है। ये मैंने डाटा निकाला है, उसमें यहाँ ये चीज सामने आई है कि देखो भैया इतने इतने शेयर में इतने इतने करोड़ रुपए का शेयर बेचा हुआ है एफ I ने। ठीक है, तो इसमें थोड़ा आपको समझ जाना चाहिए कि अगर हम इंडेक्स वाइज देखें तो बैंक निफ्टी में आप देख सकते हो, बैंक निफ्टी में तीन हैवी वेट्स जो है इसके ऊपर अगर आप देखें तो सैंतीस सौ करोड़, सत्रह सौ करोड़ और सत्रह सौ करोड़, मतलब ऑलमोस्ट सात हजार करोड़ के आसपास के शेयर इधर बेचे हैं। ठीक है, और चार हजार करोड़ के आसपास निफ्टी के हेवी वेटेज में बेचते हुए देखने को मिले। ठीक है, देखो यहां तक तो आपने समझ लिया कि हाँ भैया ये सिलसिला हमें देखने को मिल रहा है। अब हमें आगे क्या करना है, ठीक है, तो यहाँ एक रिपोर्ट निकल के आ रही है। ठीक है, भारत से चीन में रोटेशन पर सिटी की रिपोर्ट निकल के आ रही है। ये सिटी की रिपोर्ट यह है कि एक हफ्ते में C S I three hundred जो इंडेक्स है ना वो चौबीस परसेंट उछला है। ठीक है, और चीन में पिछले हफ्ते कई पॉलिसी का ऐलान किया गया है। चीन में इस साल भारत से बेहतर रिटर्न की उम्मीद है, लेकिन मजबूत मैक्रो और बेहतर ग्रोथ उम्मीद से भारत में निवेश जारी रहेगा। इस चीज का ध्यान रखना है भैया, कहीं ना कहीं कुछ ऐसा ना हो जावे कि एफ आई जो है अपर से सेलिंग करे, रिटेलर को नीचे के साइड का डिप दिखा के फिर से एक अच्छा लड्डू लेके ऊपर निकल जावे। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि देखो चाइना में अगर एफ I को निवेश करना है ना तो उनकी जो पॉलिसी होती है ना वो पॉलिसी हमारी इंडिया जैसी नहीं है। ये पहली चीज आपको मैं समझा दूं, भारत की जो पॉलिसी है और चाइना की पॉलिसी है उसमें काफी डिफरेंस है। चाइना की पॉलिसी में काफी कुछ रिस्ट्रिक्शन लगे हुए हैं, तो जिसकी वजह से उनको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रिस्क आता हुआ देखने को मिलेगा। हाँ, अभी मार्केट वहां डाउन है, इसका मतलब यह है कि वो मोमेंटम तो लेंगे, पर उससे पहले पहले हमारा इंडियन मार्केट ऑलरेडी एक अच्छे लेवल के आसपास आ गया होगा, तो इस चीज का ध्यान रखना है। अब सीधा ना चार्ट पे चलते हैं। चार्ट पे मैं कुछ आपको लेवल्स डिस्कस करने वाला हूं, उस लेवल के ऊपर आपको ध्यान रखना है। इससे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट कर दूं कि यहां तक देखा है वो लाइक नहीं दबाया ना, दबा देते हो आप, मेरे को पता है, तो लाइक जरूर दबाना, क्योंकि ये सब डाटा लाने में काफी गाइस मेहनत लगती है, आपके लिए ही ये सब कुछ होता है, तो थोड़ा सपोर्ट जरूर करिएगा। अब देखिए हम आ गए गाइस चार्ट पे, और ये आपके सामने कल के लेवल्स मैंने ड्रॉ करके रखे। ठीक है, ये आपके सामने लाइव है जो मैंने आपको कल ये एनालिसिस शेयर किया था। मैंने आपको बताया था कि इस लेवल के ऊपर बुल्स ट्राई करेंगे इस लेवल तक आने की, और मैंने काफी अच्छे से समझाया था कि यहां से ये लेवल, इसके बाद ये लेवल और उसके बाद ये लेवल तक मार्केट आएगा, और मैंने टारगेट दिया था पच्चीस हजार चार सौ साठ का लेवल।
ठीक है, कल दिया था 25,200 के पास था ना जब मार्केट, तब मैंने ये टारगेट दिया था। समझ लो भैया, जब मार्केट पैनिक में है तब मैंने ये टारगेट दिया था कि यहां तक मार्केट जाएगा। आप देख सकते हो dot to dot one by one वो ट्रिगर करता हुआ मार्केट इधर तक गया। उसके बाद यहां से मार्केट में रिवर्स आया। मैंने आपको ये लेवल बताया था ना कि इस रेंज में कौन बैठा है, सेलर बैठा है। ठीक है, जाके डाउट है तो वीडियो देख लो प्रॉपर तरीके से देखो। सेलर इधर से माउंट हुआ, उसके बाद कंटिन्यूसली यहां से सेलिंग प्रेशर आया। ठीक, तो देखो ये सब चीजें होती है। ठीक है, यहां भी आप देख सकते हो जैसे हमारा ये लेवल आया, इसके बाद ये टारगेट आया, उसके बाद ये टारगेट आया। दोनों के दोनों लेवल मैंने बताया था पच्चीस हजार पिचहत्तर का और पच्चीस हजार एक सौ का टारगेट बताया था। यहां से आप देख सकते हो कहां से कहां तक के टारगेट। आज तो मतलब मजे आ गए। काफी लोगों के कमेंट्स मैंने देखे ना, मतलब जबरदस्त कमेंट आ रहे थे, ठीक है, कि सर क्या बात है। ठीक है, तो ये पावर है लेवल्स की। ठीक है, देखो मैं आपको फेक स्क्रीनशॉट तो नहीं दिखाता ना, ठीक है, मेरे को पीएनएल तो नहीं दिखाना पड़ता ना, समझ लो बात को। ठीक है कि भैया मैं आपको लाइव एक ट्रेड करके दिखाऊं फलाना ढिमकाना, बात सुनो मेरी। ठीक है, असली दम कहाँ होता है पता है? असली दम इसमें दिख जाता है। ठीक है कि कोई बंदा 12 घंटे पहले बोल देना, ठीक है, और उसके बाद उस तरीके से मार्केट चले तो समझ लो भैया कुछ दम है। ठीक है, कुछ चीजें है जिसकी वजह से मार्केट उस रिलेटेड चल रहा है। ठीक है, वरना ये सब चीजें कोई नहीं नहीं है। पीएनएल दिखाना, लाइव में कुछ प्रॉफिट दिखाना, आपको पता है क्या मार्केट में चल रहा है, सारा कुछ फेक चल रहा है, आपको पता है ना। ठीक है, देखने को तो फेक पीएनएल भी देखने को मिल जाता है, प्रॉफिट भी मिल जाता है, पर क्या इसमें आपका क्या, समझो बात को। ठीक है, पर असली जो रियलिटी होती है ना वो यहाँ पता चल जाती है। ठीक है कि बंदा 12 घंटे पहले बोल देता है कि मार्केट इधर जाएगा तो वहां जाता है, उसके बाद नीचे का लेवल भी बताता है तो नीचे भी मार्केट आता है। ठीक है, मैंने आपको यहाँ लेवल बताया था कि मार्केट नीचे आना हमारा लेवल जो है उसको भूल गया है, हो सकता है वो आएगा टच करने, देख लो आ गया ना टच करने। तो मैंने जो जो भी लेवल बताया है, देखो जितने भी लेवल बताए थे यह आप देख सकते हो, सारे के सारे लेवल मार्केट वहां रिस्पेक्ट करने गया ही गया। ठीक है, अब देखो यहाँ आ, कुछ बात कर लेते हैं लेवल्स के बारे में कि भैया अब हमें क्या करना है। तो देखो सबसे पहली चीज तो यह है कि मार्केट अभी भी सेल ऑन राइज के मूड में है। ठीक है, अब हमें ना ज्यादा अगला नहीं देखना है, सिर्फ और सिर्फ दो Trading सेशन को अगर आप समझ लेंगे ना, पिछले दो Trading सेशन को, सारा आपको मामला पता चल जाएगा कि क्या है। ठीक है, सॉरी थोड़ा बोलने में वो होता है मेरे को। आ, देखो यहां से सेलिंग उठा, फिर सेलिंग, फिर उठा, फिर सेलिंग, यहां से उठा सेलिंग, उठा सेलिंग, उठा, ठीक है। अब हुआ क्या है पता है, देखो यहां तो सेलर था, आज के दिन क्या आया, बायर आया। बायर कहां से आया, देखो इधर से बायर आया, इधर से बायर आया, इधर से बायर आया, ठीक है। तो ये जो रेंज बनी है ना, इस रेंज के आसपास बायर्स आते हुए देखने को मिले और हर एक बाइंग को सेलर ने अच्छे से ट्रैप किया। देखो ये सारा का सारा जो रेंज है ना, मतलब आप समझ लो 25,450 से लेके 25,000 की रेंज में जितने भी बुल्स आए थे, जितने भी बुल्स आए जो इंट्राडे Trading में जो मतलब जो हमारे लेवल टू लेवल चला है ना, उनको पता है कहाँ क्या होने वाला था, ठीक है, और वो बच भी गए, ठीक है। अब यहां से जैसे हमारा टारगेट कंप्लीट हुआ, मार्केट ने पलटी मारी और पलटी मारने के बाद हमारा नीचे का जो लेवल था उसको टच करने आया। देखो फिर वहां नीचे के जो टारगेट्स थे उसको टच करने मार्केट आया है। अब क्या है पता है, देखो यहां से इस तरीके से अगर मार्केट को घुमाते हैं ये लोग, ठीक है, ये स्ट्रक्चर जो मैं समझा रहा हूं उसको समझना, थोड़ा काफी कुछ सीखने को मिलेगा गाइस, ठीक है ना। मेरा जो मोटिव होता है ना वो सीखने का होता है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। और काफी लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर आप अपना यूपीआई नंबर दे दो, हमें गुरु दक्षिणा देनी है, ये करनी है, वो करनी। अरे भाई अगर मेरे को वही पैसा ही मेरा मोटिव होता ना, इस, इस इतने में तू समझ ले, ठीक है, आप आप अच्छे दिल से बोल रहे हो मेरे को पता है, पर इतना आप समझ लो भैया, ठीक है, कि अगर मेरे को पैसा ही मोटिव रहता मेरा, तो मेरे पास बहुत सारे रास्ते थे, ठीक है ना, कि कोई बड़ा सा कोर्स बना दूंगा, कुछ वेबिनार क्रिएट कर दूंगा, लाइव सेशन शुरू कर दूंगा, फलाना ढिमकाना, बहुत का कुछ थे, ठीक है। काफी लोगों के रिक्वेस्ट भी आ रही थी कि सर आप प्रीमियम कुछ बना दो ग्रुप, उसमें हमें दो, चाहे कोई पैसा भी ले लो, पर नहीं लिया ना, नहीं किया, ठीक है। तो अगर आप इससे समझ लो भैया, मेरे को ना पैसा का मोटिव नहीं है भाई, ठीक है, तो थोड़ा ना रिस्पेक्ट करो, ठीक है, आप अच्छी भावना से बोल रहे हो मेरे को पता है, ठीक है। तो ये चीजें होती है। अब बंदे की ना थोड़ी दिल की ख्वाहिश जो होती है ना उसको समझना जरूरी है, ठीक है। अब देखो यहां से ये जो लेवल है ना इसको थोड़ा समझना, मैं आपको स्ट्रक्चर सिखा रहा हूँ, स्ट्रक्चर को सीखना। देखो मार्केट को इस तरीके से उड़ाया है, फिर यहां गया, ठीक है, ये एक स्ट्रक्चर कंप्लीट किया, फिर यहां स्ट्रक्चर कंप्लीट किया। अब यहां से स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर आया हुआ है, ठीक है। अब मार्केट इस तरीके से जा रहा है, यहां से इस तरीके से बुल्स जो है वो पूरी ट्राई करेंगे मार्केट को उठाने की। अब इसमें एक लेवल निकल के आ रहा है, कौन सा लेवल है, 24,900 और 24,950 का लेवल। ये एक मोस्ट इंपोर्टेंट लेवल है अब बुल्स के लिए। इस लेवल के ऊपर जब तक सस्टेन करता है, ठीक है, तब तक जो बुल्स है ना वो यहां तक लाने की तो ट्राई कर देंगे कि चलो भैया 25,000 का जो लेवल है उस 25,000 के लेवल को हम कैसे भी करके सस्टेन कर लिया है, अब हमारा कंट्रोल फिर से ट्राई करेंगे मार्केट को उठाने की। तो यहाँ 25,200 का जो लेवल है ना, यहाँ भी थोड़ा संभलना है, क्योंकि अब जो प्लेयर है वो धीरे धीरे शिफ्ट होगा, ठीक है। 25,400 वाला जो कॉल राइटर जो है, ठीक है, राइटर है, वो धीरे धीरे शिफ्ट करके 25,200 और 300 के पास आएगा, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। तो ये जो है ना, ये एक इंपॉर्टेंट हर्डल बनेगा अब निफ्टी में, तो इसको काटना जरूरी है। पच्चीस हजार दो सौ, दो सौ पचास के जो रेंज है, इस लेवल को बुल सस्टेन कर लेते हैं ना, तभी कुछ मजा आएगा, ठीक है, तब कुछ असली वॉलेटिलिटी क्रिएट होगी। बाकी देखो अभी भी इस लेवल के नीचे ना थोड़ा संभलना है, इस चीज का ध्यान रखना है। पच्चीस हजार के नीचे जितना सस्टेन करेगा उतना प्रेशर रहेगा, इस लेवल के नीचे जितना सस्टेन करेगा उतना नीचे की साइड डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट और ओपन हो जाएंगे मार्केट में, निफ्टी में, ठीक है। तो ये चीजें थोड़ी ध्यान रखनी है कि स्ट्रक्चर कंप्लीट होने देना है। स्ट्रक्चर वाइज अगर हम चलेंगे ना तो डेफिनेटली आपको ना आपकी जो साइकोलॉजी होती है ना, साइकोलॉजी कंट्रोल में रहेगी। आपको पता होना चाहिए कि नीचे खाई कितनी है और ऊपर आसमान कितना है, ये चीज आपको पहले डिसाइड होनी चाहिए कि हाँ भैया इतना तो रेंज बचा है मार्केट में, ठीक है। तो ये रेंज पहले आपको डिसाइड होनी चाहिए कि हाँ अब बड़े प्लेयर क्या कर सकते हैं, उसकी साइकोलॉजी के हिसाब से अगर आप प्ले करोगे ना तो आपको काफी कुछ हेल्प मिलेगी, ठीक है। अब देखो यहाँ जितने भी सेलर बैठे ना, वो सेलर सारे के सारे प्रॉफिट में बैठे हैं, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। अब और नीचे जाता है तो ये जो सेलर है ना वो और प्रॉफिट में आएंगे, और यहाँ फिर क्या होगा, जो बुल्स है वो बुल्स भी एक इंपॉर्टेंट लेवल के पास से रिवर्स करवाने की ट्राई करेंगे, ठीक है। तो ये लेवल है ना, वो लेवल हमें थोड़ा दिमाग में रखना, इस लेवल के नीचे और एक मोमेंटम आ सकता है, डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट का निफ्टी में ओपन हो सकता है, इस चीज का हमने ध्यान रखना है। देखो गाइस, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, मैं अभी भी कहता हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया वहां लाइव मार्केट में आपको लेवल्स मिलते रहेंगे बिल्कुल फ्री एजुकेशन पर्पस के लिए, ठीक है, वहां कोई भी चार्ज नहीं है, इस चीज का ध्यान रखना। अब देखिए बैंक निफ्टी के बारे में बात करते हैं। बैंक निफ्टी का जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट बन रहा है, ठीक है। ये बैंक निफ्टी का जो स्ट्रक्चर है, यहाँ आप देख सकते हो मैंने एक लेवल बताया था fifty one thousand six twenty three, almost dot to dot इसी लेवल से मार्केट को घुमाया, इस रेंज से घुमाया बुल्स ने। मैंने आपको बताया था कि इस लेवल के ऊपर बुल्स को सस्टेन करना पड़ेगा, इस लेवल के ऊपर सस्टेन करता है तो फर्स्ट जो लेवल है वो बावन हजार अस्सी तक हमें आता हुआ देखने को मिल सकता है। यहां से मार्केट डॉट टू डॉट यहां टच किया। फिर मैंने आपको बताया था कि असली मोमेंटम इसके ऊपर भी आएगा बुल्स का, तो वहां से आप देख सकते हो कहां तक मार्केट गया है, बावन हजार तीन सौ पचास के आसपास गया, उसके बाद एक सडन प्रॉफिट बुकिंग आया, ठीक है। अब यहां स्ट्रक्चर समझो, देखो जैसे ही हमारे लेवल को काटा, मैंने आपको एक टेलीग्राम पे भी अपडेट किया था, ठीक है, कि इस लेवल के नीचे 51,623 के नीचे मार्केट आता है, ठीक है, तो वहां से फर्स्ट टारगेट जो रहेगा 51,470 का रहेगा। देखो हिट हुआ कि नहीं टारगेट, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि इस लेवल के नीचे आता है ना तो फिर यहाँ तक की विंडो ओपन होगी कौन से लेवल की, 51,334। आप डॉट टू डॉट देख सकते हो कहाँ रिजेक्शन लिया है। आप देखो डॉट टू डॉट है कि नहीं, है ना टारगेट इधर, और उसके बाद यहाँ से उड़ाया मार्केट को, ठीक है। तो मैंने आपको जो समझाया था कि यहाँ से ये, यहाँ से ये, देखो यहाँ से, यहाँ से मैंने आपको ये टारगेट बताया था कि इस लेवल के नीचे सेलिंग आएगा, यहाँ तक का आया। इसके बाद मैंने बताया था कि इस लेवल के नीचे यहाँ तक सेलिंग आएगा, देखो आया, और पॉइंट टू पॉइंट चल रहा है ना। देखो मार्केट अगर रिजेक्शन भी ले रहा है ना तो मेरे लेवल से ही रिजेक्शन ले रहा है। देखो यहाँ भी सपोर्ट ले रहा है ना तो मेरे लेवल के ऊपर से ही सारा खेल हो रहा है। तो देखो ये सब चीजें है, ये सिखाने की चीज है, ठीक है, कोई ओवर कॉन्फिडेंस की बात नहीं है, ठीक है। मेरी बातों को ध्यान से समझना हो, मार्केट में ओवर कॉन्फिडेंस नहीं रखना है, पर हाँ कॉन्फिडेंस तो होना चाहिए आपकी नॉलेज के ऊपर, इतना तो होना ही चाहिए, ठीक है, कि भैया हम 12 घंटे पहले बोलते हैं कि भैया ये हो सकता है तो लेवल उसको रिस्पेक्ट करता है, तो भैया कुछ तो नॉलेज है, ठीक है। ऐसा ही नहीं भैया घिसा पिटा दो लाइन खींच के बोलना शुरू कर दिया, वो हम नहीं करते, ठीक है ना। तो थोड़ा रिस्पेक्ट करो और जितना हो सके ना उतना शेयर करो अपने Trading रिलेटेड दोस्तों के साथ, अपने ग्रुप मेंबर्स के साथ, ठीक है। जितने भी Trading के ग्रुप है आपके पास उसके साथ शेयर करो ताकि लोगों को नॉलेज मिले। अब देखो यहाँ हमें क्या करना है, बैंक निफ्टी में स्ट्रक्चर समझ लो, इसका स्ट्रक्चर थोड़ा अलग है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। देखो यहाँ से इस तरीके से मार्केट उड़ा है, ठीक है, यहाँ एक बार यहाँ आया है बायर, दूसरी बार इधर बायर आया है, ठीक है, फिर यहाँ से सारा का सारा जो कन्वर्ट किया है सेलर ने इधर से ट्राई किया है सेलिंग करने का, ठीक है। अब मार्केट इधर से एक लेवल में नीचे आया हमारे सारे टारगेट लेने, और टारगेट लेने के बाद अब यहाँ से रिवर्स घूम रहा है। देखो अगर मार्केट, ठीक है, अब सिनेरियो ये है कि भैया थोड़ा ना आपको संभलना है, यहाँ क्या संभलना है पता है, देखो ये रेंज आप समझ लो इस तरीके की है, ठीक है, देखो ऐसे, अब यहाँ से इस तरीके का स्ट्रक्चर बन रहा है। अब पहला जो बायर था वो इधर था, दूसरा बायर इधर था, फिर यहाँ आया सेलर। अब सेलर ने अच्छे खासे पटके लोगों को, और पटकने के बाद हमारे सारे के सारे जो डाउन साइड के भी लेवल्स थे वो डॉट टू डॉट हिट किए, ठीक है। तो यहाँ ना मैं आपको एक चीज बताता हूँ कि fifty one thousand three fifty का लेवल, ठीक है, इसके नीचे मार्केट रहता है ना तो और मार्केट में क्या आएगा, सेलिंग प्रेशर आ सकता है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि देखो मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है ना वो है 51,500 का लेवल। बुल्स को कैसे भी करके इस लेवल को सस्टेन करना पड़ेगा, ठीक है, इस लेवल को सस्टेन करता है ना तभी यहाँ से जितना 51,500 के ऊपर सस्टेन करेगा उतना 51,700 की विंडो फिर से ओपन होगी, 700 750 की विंडो ओपन होती हुई देखने को मिल सकती है, इस चीज का ध्यान रखना है, ठीक है। अब 700 टू टू फिफ्टी टू थाउजेंड ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है। यहाँ सेलर का जोन है, यहाँ एग्रेसिव सेलर बैठा है। कौन बैठा है? सेलर बैठा है। कौन सी रेंज में? 51,700 और 52,000, मतलब ऑलमोस्ट 300 पॉइंट की जो रेंज है ना, ये 300 पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। इसके बीच में सेलर बैठा है बैंक निफ्टी में, तो थोड़ा ध्यान से सोच समझ के चलना है, क्योंकि यहाँ जब तक निकलता नहीं है तब तक जितना भी मोमेंटम आएगा थोड़ा बहुत ट्रैपिंग होता हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखना। बाकी इस लेवल को सस्टेन कर लेता ना 51,350, तो इनकी जो जर्नी है वो यहाँ तक आती हुई देखने को मिल सकती है, इस चीज का ध्यान रखना। बाकी अब इस लेवल के नीचे ही एक अगला मोमेंटम आएगा और उसके नीचे 51,200 का आएगा लेवल, ठीक है। ये भी पॉसिबल है क्योंकि यहाँ फिर एक सपोर्ट लेवल आएगा और उसके बाद सपोर्ट लेता हुआ 51,000 के आसपास भी आता हुआ मार्केट देखने को मिल सकता है, ठीक है। डॉट टू डॉट चलोगे, ठीक है, अपनी साइकोलॉजी को कंट्रोल करके चलोगे तो फिर कोई गड़बड़ नहीं होगी, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ आपको वो तुक्का ही करना है, ठीक है। तुक्के जो मारते हैं ना लोग, ठीक है, तो वो तुक्का मैं नहीं मारता भैया। अगर आपको तुक्के वाले हो ना तो इधर आओ ही मत, ठीक है। अगर हाँ रियलिटी में सीरियस हो ना Trading रिलेटेड कि भैया हाँ ऐसा ऐसा होता है, तो भैया डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाना, ठीक है। इतना नॉलेज मिल जाएगा ना भैया, ठीक है, कि और जगह पे जाने की जरूरत तो नहीं पड़ेगी, इतना तो मैं मानता हूँ, क्योंकि मैं जिस तरीके से मेहनत करके आपको सिखा रहा हूँ ना, ठीक है, उतना अगर मैं अपने कोर्सेज में इंप्लीमेंट करके भी कर दूंगा ना, तो मैं दावा के साथ कह सकता हूँ भैया मेरे खड़े खड़े कोर्सेज बिक जाएंगे, खड़े खड़े, ठीक है। पर मैं वो नहीं करता। काफी लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, काफी लोगों के मेल्स आ रहे हैं, काफी तो मतलब ऐसी ऐसी चीजें भी होती है कि सर आप हमारे साथ आप ये टाइप करो, ठीक है, कोर्स करते हैं, ये मैं नहीं करता भाई, ठीक है ना, किया ही नहीं, किसी भी मेल का रिप्लाई नहीं दिया, कुछ भी नहीं किया, ठीक है। कोई एक लिंक भी मैंने शेयर नहीं की मेरे टेलीग्राम के ऊपर जिसमें कोई भी पैसों की बातें चलती हो, नहीं करता मैं, ठीक है ना। तो बंदे का अगर इतना वो है दिल में तो फिर थोड़ा सपोर्ट आपका भी रहना चाहिए, क्योंकि जब आदमी इतना पॉजिटिव होता है और उसको फिर निराश मत होने देना, ठीक है। ये आपके हाथ की बारी है, फिर आप हमें गाली देने के लिए फिर वो नहीं रहेंगे, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना। जितना मेरा मोटिव है तब तक सिखा रहा हूँ, सीख लेना, ठीक है। उसके बाद फिर वही है घिसा पिटा ज्ञान, ठीक है, तो फिर आप करते रहो, ठीक है, कॉल पुट कॉल पुट, तो फिर आपकी मर्जी।